Hello guys, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरिप्रिय पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के नए मॉक टेस्ट के संबंध में। और ये हमारा तीसरा मॉक टेस्ट है। पिछले के मॉक टेस्ट अगर आपने नहीं किया, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, बाल विकास का, पर्यावरण अध्ययन का और हिंदी का, तो आप पिछले मॉक टेस्ट भी कर सकते हैं। आज के वीडियो में हम तीस प्रश्नों पर बात करेंगे और तीस में से अगर आप इक्कीस से अधिक प्रश्न सही कर रहे हैं तो आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है। और ये जितने प्रश्न हैं इनकी एग्ज़ाम में आने की संभावना रहेगी क्योंकि ये प्रीवियस ईयर के पेपर से लिए गए हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। देखिए, मैंने देखा है कि लोग जो है वीडियो देख लेते हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हैं। सब्सक्राइब करने वालों की संख्या जो है कम होती है, तो आप लोग जो है सब्सक्राइब जरूर करिए। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। उससे पहले मैं चाहूँगा आप लोग जो है पेन और पेपर उठा लीजिए और एकदम तैयारी से बैठ जाइए। जैसे एग्ज़ाम हॉल का प्रेशर होता है उसी हिसाब से जो है एकदम कंसंट्रेट करके मॉक टेस्ट को करिएगा, तो आप जो है तीस में से कम से कम पच्चीस अंक ला पाएंगे। तो शुरू करते हैं आज का अपना मॉक टेस्ट। तो पहला प्रश्न हमारा, क्रियात्मक अनुसंधान के महत्व के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा कथन सही नहीं है, आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा प्रश्न के अनुसार बताना है आपको। उपभोक्ता ही अनुसंधान करता है, समस्याओं का हल शीघ्रता से प्राप्त हो जाता है, समस्याओं का हल अभ्यास में लिया जाता है और मूल्यांकन नहीं किया जाता है, या इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? देखिए, इस प्रकार के प्रश्न जो है सीटेट के एग्जाम में काफ़ी बार पूछे जाते हैं। तो इसका ऑप्शन आपका चौथा सही है, इनमें से कोई नहीं, यानी कोई भी कथन जो है सही नहीं है। उपभोक्ता ही अनुसंधान करता नहीं होता है, समस्याओं का हल जो है शीघ्रता से नहीं प्राप्त होता है, ठीक है, और जो भी हमें हल प्राप्त होता है उसका मूल्यांकन किया जा सकता है, लेकिन इसमें लिखा हुआ है मूल्यांकन नहीं किया जा सकता है, तो आपका ऑप्शन जो है चौथा सही होगा। अगला प्रश्न है, बहुत ही आसान और महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए। वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है, यह किसने कहा है? वुडवर्थ, एनास्टसी, रॉस या इनमें से कोई नहीं। तो फटाफट बताइए इसका जवाब क्या होगा। देखिए, इसका जवाब होगा आपका रॉस, थर्ड ऑप्शन आपका सही होगा। अगला प्रश्न है और ये एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है, तर्क, जिज्ञासा तथा निरीक्षण शक्ति का विकास किस आयु पर होता है? सात वर्ष की आयु में, ग्यारह वर्ष की आयु पर, नौ वर्ष की आयु पर या छः वर्ष की आयु पर? तो तर्क, जिज्ञासा और निरीक्षण शक्ति का विकास होता है ग्यारह वर्ष की आयु पर। सेकेंड ऑप्शन सही है।
इस अवस्था में बालकों में नई खोज करने की और घूमने की प्रवृत्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है। शैशवावस्था, किशोरावस्था, उत्तर बाल्यावस्था या प्रौढ़ावस्था। तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट होगा? देखिए, इस प्रकार के प्रश्न जो है एग्जाम में काफ़ी बार पूछे गए हैं और पूछे जाएंगे। जितने भी प्रश्न हैं ये प्रीवियस ईयर के पेपर से लिए गए हैं, ठीक है। तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसका ऑप्शन आपका थर्ड सही, उत्तर बाल्यावस्था, जो 9 से 12 वर्ष की अवस्था होती है, ठीक है, उसे उत्तर बाल्यावस्था कहा जाता है। और बाल्यावस्था में जो बालक होता है वो बिना किसी उद्देश्य के घूमना पसंद करता है। अधिगम अंतरण का थॉर्नडाइक का सिद्धांत कौन सा कहा जाता है? समानता का सिद्धांत, अनुरूप तत्वों का सिद्धांत, औपचारिक नियमों का सिद्धांत या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका जवाब क्या होगा? इसका जवाब आपका सेकंड है, सेकंड ऑप्शन, अनुरूप तत्वों का सिद्धांत। देखिए, अगर आपने थ्योरी जो है अच्छे से नहीं पढ़ी है, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगा, अगर आप अच्छे से उन वीडियोस को देख लेंगे तो आपका सीटेट का जो एग्ज़ाम है अच्छे से हो जाएगा पूरा। प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा वंशानुक्रम का नियम नहीं है? समानता का नियम, प्रत्यागमन का नियम, भिन्नता का नियम या अभिप्रेरणा का नियम। तो समझ गए होंगे आप, चौथा ऑप्शन आपका सही होगा, अभिप्रेरणा का नियम जो है ये वंशानुक्रम का नियम नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सीखने की शैली का एक उदाहरण है? चाक्षुष, तथ्यात्मक, संग्रहण, स्पर्श संबंधी। तो सीखने की शैली का उदाहरण नहीं है, सॉरी उदाहरण है तो ये होगा आपका कौन सा होगा बताइए? चाक्षुष यानी विजुअल, आंखों के माध्यम से जो है हम पढ़ते लिखते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, एक शिक्षक कक्षा के कार्य को एकत्रित करता है और उन्हें पढ़ता है, उसके बाद योजना बनाता है और अपने अगले पाठ को शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए समायोजित करता है। वह कर रहा है, क्या कर रहा है? सीखने का आकलन, सीखने के लिए आकलन, सीखने के समय आकलन या सीखने के रूप में आकलन। तो इसका जवाब कौन सा होगा? तो इसका जवाब आपका सेकंड सही है, सीखने के लिए आकलन। अगला प्रश्न है, वे शिक्षक जो विद्यालय आधारित आकलन के अंतर्गत कार्य करते हैं उन पर अधिक कार्य का बोझ रहता है क्योंकि उन्हें सोमवार की परीक्षा सहित अक्सर परीक्षा लेनी पड़ती है। उन्हें प्रत्येक शिक्षार्थी को प्रत्येक विषय में परियोजना कार्य देना पड़ता है। शिक्षार्थियों के मूल्य और अभिवृत्तियों का आकलन करने के लिए रोजाना उनका सूक्ष्म अवलोकन करते हैं। व्यवस्था के लिए स्वामित्व की भावना रखते हैं। तो कौन सा ऑप्शन जो है आपका प्रश्न के अनुसार सही होगा?
वे शिक्षक जो विद्यालय आधारित आकलन के अंतर्गत कार्य करते हैं वे व्यवस्था के लिए स्वामित्व की भावना रखते हैं, यानी आपका ऑप्शन फोर सही होगा। अगला प्रश्न है, ग्रेड अंकों से कैसे अलग हैं? यह प्रश्न निम्न में से किस प्रकार के प्रश्नों से संबंध रखता है? अपसारी, मुक्त अंत, विश्लेषणात्मक या समस्या समाधान। तो बताइए इसका जवाब क्या होगा? इसका जवाब होगा आपका विश्लेषणात्मक। विश्लेषणात्मक प्रश्नों से संबंध रखता है, ग्रेड अंकों से कैसे अलग होते हैं, यानी आप विश्लेषण कर रहे हैं, जान रहे हैं कि ग्रेड और अंक कैसे अलग अलग हैं, ठीक है। तो इस प्रकार जो है विश्लेषण प्रश्नों से ये प्रश्न जुड़ा हुआ है। अगला है, छात्राएं गणित के सवाल अच्छे से सीखती हैं लेकिन उन्हें तब कठिनाई आती है जब उनसे उनके तर्क के विषय में पूछा जाता है। अपनी आयु के लड़कों की तरह गणित में अच्छी होती हैं। अपनी आयु के लड़कों की तुलना में स्थानिक अवधारणाओं में कम कुशलतापूर्ण निष्पादन करती हैं। भाषिक और संगत संबंधी अधिक क्षमता रखती हैं। तो छात्राएं कैसी होती हैं? देखिए एक बार जो है आप ऑप्शन पढ़ लीजिए और देखिए कौन सा ऑप्शन सही होगा। छात्राएं कैसी होती हैं? तो आपका ऑप्शन दूसरा सही होगा, अपनी आयु के लड़कों की तरह गणित में अच्छी होती हैं। और ये पूर्वाग्रह है कि लड़कियां जो हैं गणित में अच्छी नहीं होती हैं, यानी मिथ है ये। अगला प्रश्न है, शब्दों में अक्षरों के क्रम को पढ़ने में कठिनाई का अनुभव करना अक्सर चाक्षुष स्मृति का ह्रास से संबंधित है, किससे संबंधित है? डिसलेक्सिया, डिस्प्रैक्सिया, डिस्प्राक्सिया, डिस्कैलकुलिया। तो पढ़ने लिखने से संबंधित है तो ये होगा आपका डिसलेक्सिया से। पहला ऑप्शन आपका सही होगा इसमें। अगला है, सभी के लिए विद्यालयों में सभी की शिक्षा, ये प्रचार वाक्य हो सकता है संशक्तिशील शिक्षा का, सहयोगात्मक शिक्षा का, समावेशी शिक्षा का या पृथक शिक्षा का। तो बताइए क्या होगा इसका जवाब? समावेशी शिक्षा होगा। थर्ड ऑप्शन आपका राइट है। अगला है, प्रभावपूर्णता, व्याख्या, मौलिकता और लचीलापन के साथ संबंधित है, किसके साथ संबंधित है? प्रतिभा, अपसारी चिंतन, गुण या त्वरण। तो किससे संबंधित है? ये जुड़े हुए हैं प्रतिभा से। पहला ऑप्शन आपका राइट होगा। अगला है, प्रगतिशील परिवारों में बच्चों में अपेक्षाकृत कौन सा प्रेरक अधिक प्रबल होता है? जिज्ञासा, आक्रामकता, संबंधन या उपलब्धि। तो ये होगा उपलब्धि, ठीक है।
अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा पिछड़ेपन का कारण नहीं है? सामान्य बुद्धि का अभाव, शारीरिक दोष, विशिष्ट पिछड़ापन या स्वस्थ वातावरण। तो सभी जान गए होंगे स्वस्थ वातावरण जो है पिछड़ेपन का कारण नहीं होता है। व्यक्तित्व का पहला प्रकारात्मक वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया? मन ने, हिप्पोक्रेटस ने, सेल्डन ने, कैटल ने। तो ये किया था हिप्पोक्रेटस ने, ठीक है। अगला प्रश्न है, सामान्य और विशिष्ट कारक सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? अल्फ्रेड बिने, गिलफोर्ड ने, स्पीयरमैन ने, थर्स्टन ने। तो ये किया था स्पीयरमैन ने जी और एस फैक्टर यानी जनरल और स्पेशल फैक्टर, सामान्य और विशिष्ट कारक का सिद्धांत स्पीयरमैन ने दिया था, या इसे द्विकारक का सिद्धांत भी कहते हैं, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तनाव को कम करने में अप्रत्यक्ष ढंग कहलाते हैं समस्या समाधान विधि, व्यक्तिगत विधि, रक्षात्मक यांत्रिकता या इनमें से कोई नहीं। अप्रत्यक्ष ढंग तनाव कम करने के लिए कौन होगा? तो ये होगा रक्षात्मक यांत्रिकता। बाकी प्रत्यक्ष ढंग होते हैं समस्या समाधान विधि और व्यक्तिगत विधि। गणितीय अक्षमता से संबंधित होता है तनाव, डिसलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया या इनमें से कोई नहीं। गणितीय अक्षमता से संबंधित कौन है? डिस्कैलकुलिया। कैलकुलेटर से संबंधित है यानी जोड़ घटाने से संबंधित है, तो जोड़ घटाना होता है गणित में, इसीलिए गणितीय अक्षमता से जुड़ा हुआ है डिस्कैलकुलिया। अगला है, जिन बालकों की बुद्धि लब्धि मानसिक न्यूनता ग्रसित की श्रेणी में आती है तो क्या होगा, उनकी आईक्यू कितनी होगी? सत्तर से कम, अस्सी से सौ के बीच, सत्तर से ऊपर या इनमें से कोई नहीं। तो उनकी आईक्यू होगी सत्तर से कम। बच्चों में अमूर्तमान प्रत्ययों को ग्रहण करने की योग्यता होती है। कैसे बच्चों में? पिछड़े हुए, मानसिक रूप से पिछड़े में पिछड़े हुए, प्रतिभाशाली या इनमें से कोई नहीं। तो किस प्रकार के बालकों में अमूर्त अमूर्तमान प्रत्ययों को ग्रहण करने की योग्यता होती है, क्षमता होती है? तो ये होती है प्रतिभाशाली बालकों में, ठीक है। अगला प्रश्न है, मूल्यांकन का प्रकार कौन सा नहीं है? मानक, योगात्मक, निर्माणात्मक, सी सी ई। तो बिल्कुल सही जवाब है आपका। अगर आप थोड़ा सा ध्यान दे रहे होंगे इन टॉपिक्स पर, तो मूल्यांकन और मापन पर अगर आप अच्छे से कमांड करे होंगे तो आपको पता होगा। इसका ऑप्शन आपका पहला से मानक जो है ये मूल्यांकन का प्रकार नहीं है, ठीक है। बाकी योगात्मक, निर्माणात्मक और सी सी ई ये जो है मूल्यांकन के प्रकार हैं। ये जो प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रकृति पोषण विवाद निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? आनुवंशिकता और वातावरण, व्यवहार एवं वातावरण, वातावरण एवं जीव विज्ञान, वातावरण एवं पालन पोषण। प्रकृति पोषण विवाद निम्न में से किससे जुड़ा हुआ है? देखिए इन सब टॉपिकों को मैंने अच्छे से कवर किया हुआ है। प्रगतिशील शिक्षा, वातावरण, वंशानुक्रम, बुद्धि चैप्टर, व्यक्तिगत व्यक्तित्व चैप्टर, अधिगम चैप्टर, इनको जो है अच्छे से काफ़ी मैंने कवर किया हुआ है। अगर आप इनको अच्छे से पढ़ेंगे तो एग्जाम में आप अच्छा करें करके आएंगे। वाइगोत्स्की, पियाजे, कोहलबर्ग, इनके बारे में अच्छे से तैयार किया है हम लोगों ने वीडियोस। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक जो दिया है मैंने उसको देखिएगा एक बार, अगर आपको अच्छा लगे तो पढ़ लीजिएगा, नहीं तो कोई बात नहीं है। तो इसका ऑप्शन आपका पहला सही होगा, अनुवांशिकता और वातावरण। समाजीकरण की निष्क्रिय एजेंसी है स्वास्थ्य क्लब, परिवार, सार्वजनिक पुस्तकालय, इको क्लब। तो सार निष्क्रिय एजेंसी है ये है आपका सार्वजनिक पुस्तकालय। थर्ड ऑप्शन आपका सही होगा इसमें। अगला प्रश्न है, वाइगोत्स्की ने विकास के विकास के निम्नलिखित में से कौन से पहलू की उपेक्षा की है? सामाजिक, जैविक, भाषी, सांस्कृतिक। सांस्कृतिक। तो किस पहलू की उपेक्षा की है वाइगोत्स्की ने? तो आपको सभी को पता है जैविक, जैविक पक्ष की उपेक्षा की है वाइगोत्स्की महोदय ने। ये जो प्रश्न है ये बहुत ही आसान प्रश्न है और पियाजे के सिद्धांत पर आधारित है। एक वर्ष तक के शिशु जब आंख, कान, नाक हाथों से सोचते हैं तो कौन सा स्तर होगा विकास का? मूर्त संक्रियात्मक स्तर, इंद्रिय जनित गामक स्तर, पूर्व संक्रियात्मक स्तर या अमूर्त संक्रियात्मक स्तर। तो इंद्रिय जनित गामक स्तर होगा जो जन्म से दो वर्ष का स्तर होता है। अगर आपको यही पता होगा तब भी जो है आप इसका उत्तर लगा देंगे। तो इंद्रिय जनित गामक स्तर में जो है बच्चा जो है आँख, कान, नाक, मुंह के द्वारा सीखता है। अगला प्रश्न है हमारा, रिया कक्षा पिकनिक करते हुए ऋषभ से सहमत नहीं है। वह सोचती है कि बहुमत के अनुकूल बहुमत बहु सॉरी बहुमत के अनुकूल बनाने के लिए नियमों का संशोधन किया जा सकता है। यह सहपाठी विरोध पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? विषमांग नैतिकता, प्रतिक्रिया, संज्ञानात्मक अपरिपक्वता, सहयोग की नैतिकता। तो ये जुड़ा हुआ है सहयोग की नैतिकता से। अगला है रॉबर्ट स्टर्नबर्ग का बुद्धि त्रिस्तरीय सिद्धांत का एक रूप है। व्यवहारिक बुद्धि, संसाधनपूर्ण बुद्धि, प्रायोगिक बुद्धि या गणितीय बुद्धि। तो अगर आप रॉबर्ट स्टर्नबर्ग का त्रिस्तरीय सिद्धांत पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि इन्होंने कौन सी तीन बुद्धियां बताई हैं। अगर आपको पता होगा तो इसका जवाब जो है आप सही से दे पाएंगे। तो इसका ऑप्शन सही होगा आपका व्यवहारिक बुद्धि, पहला ऑप्शन सही होगा। और रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने तीन प्रकार की बुद्धि बताई थी, विश्लेषणात्मक बुद्धि, सृजनात्मक बुद्धि और व्यवहारिक बुद्धि। डिटेल से जब इनको पढ़ेंगे इन सिद्धांतों को तभी आप पेपर अच्छे से कर पाएंगे। अंतिम प्रश्न हमारे इस वीडियो का, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। किसने सबसे पहले बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया? David Wechsler, Binet, Charles Edward Spearman, Sternberg.
तो बुद्धि लब्धि सॉरी बुद्धि परीक्षण का सर्वप्रथम निर्माण किया था अल्फ्रेड बीने ने 1905 में। ठीक है तो इस प्रकार से आज का हमारा वीडियो बाल विकास का तीस प्रश्नों का यहीं पर समाप्त होता है और कमेंट करके ज़रूर बताएगा कि आपने कितने प्रश्न सही करे हैं। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you friends, धन्यवाद।